कांग्रेस सांसद rahul gandhi का एक हफ्ते बाद अनलॉक हुआ ट्विटर अकाउंट, कांग्रेस ने किया पहला ट्वीट, लिखा सत्यमेव जयते। पीएम मोदी ने किया 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाने का ऐलान, ट्वीट कर दी जानकारी, लिखा देश के बंटवारे के दर्द को कभी भुलाया नहीं जा सकता। किसान नेता राकेश टिकैत ने किया बड़ा ऐलान, कहा 15 अगस्त पर दिल्ली से दूर किसी गांव में जाकर झंडा फहराने वाले कार्यक्रम का बनेंगे हिस्सा, कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं किसान। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले पर कड़ी सुरक्षा के इंतजाम, लाल किले पर multi layer security, entry gate पर कंटेनर की ऊंची दीवार। चुनाव आयोग ने बंगाल में उपचुनाव कराने को लेकर राजनीतिक दलों से मांगे सुझाव, 85 दिनों में नहीं हुए चुनाव तो सीएम ममता बनर्जी का जा सकता है पद। आप नेता संजय सिंह की मुश्किलें बढ़ी, 5000 करोड़ रुपए का मानहानि नोटिस भेजेगी रश्मि मेटालिक, संजय सिंह ने किया था कंपनी पर कई राज्यों में ब्लैक लिस्टेड होने का दावा। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने किया ऐलान, राष्ट्रीय वाहन कबाड़ नीति के बताए फायदे, कहा विनिर्माण को मिलेगा प्रोत्साहन, रोजगार के अवसर होंगे पैदा। माउंट एल्ब्रुस फतेह करने वाली पहली CAPF अधिकारी बनी गीता समोटा, मुंबई ASG में है तैनात। बिहार में बाढ़ के हालात से परेशान लोग, पटना के गंगा तटीय इलाकों में घुसा बाढ़ का पानी, गलियां हुई जलमग्न। बीते 24 घंटे में देश में कोरोना के 38,667 नए मामले आए सामने, 478 मरीजों की गई जान, सबसे ज्यादा केरल से मिले नए मामले। अमेरिका के टेक्सास में मनाया जाएगा भारत का 75वां स्वतंत्रता दिवस, गवर्नर एबॉट ने किया ऐलान, भारत को बताया दुनिया में सबसे बड़ा लोकतांत्रिक सहयोगी। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने चीन को बताया अपना अटूट दोस्त, कहा शत्रुतापूर्ण ताकत दोनों देशों की दोस्ती कमजोर नहीं कर पाएंगी, पाकिस्तान और चीन एकजुट हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 सितंबर को कर सकते हैं संयुक्त राष्ट्र महासभा UNGA के उच्च स्तरीय वार्षिक सत्र को संबोधित। संयुक्त राष्ट्र ने जारी की वक्ताओं की सूची। इससे पहले 2019 में मोदी कर चुके हैं उच्च स्तरीय संयुक्त राष्ट्र महासभा सत्र को न्यूयॉर्क में संबोधित। पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए अच्छी पहल, अरुणाचल प्रदेश के तवांग में शुरू की जाएगी पूर्वोत्तर भारत की दूसरी टॉय ट्रेन सेवा। पूर्वी असम के तिनसुकिया जिले में शुरू की गई थी पहली टॉय ट्रेन। अफगानिस्तान पर कब्जा जमा चुके तालिबान ने दी भारत को चेतावनी, भारतीय प्रोजेक्ट को सराहा लेकिन सेना भेजने पर चेताया, कहा अफगानिस्तान भेजी सेना तो अच्छा नहीं होगा।
शीतल पेय ब्रांड लिम्का ने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स का विशेष संस्करण किया पेश। कोका कोला कंपनी के स्वामित्व वाले इस ब्रांड ने भारत में अपने 50वें वर्ष के मौके पर जारी किया संस्करण। 2020-22 संस्करण में 4000 से अधिक फीचर्स को किया गया है शामिल। भारत बायोटेक की नेजल वैक्सीन को मिली दूसरे क्लिनिकल ट्रायल की मंजूरी। जल्द आ सकता है नाक से दिया जाने वाला कोरोना टीका। भारत बायोटेक को दूसरे व तीसरे चरण के परीक्षण की मंजूरी मिली। मशहूर अभिनेता ऋतिक रोशन और अभिनेत्री दीपिका पादुकोण पहली बार स्क्रीन पर साथ आएंगे नजर। 26 जनवरी 2023 में रिलीज होने को तैयार है सिद्धार्थ आनंद की एक्शन फिल्म फाइटर। 14 अगस्त 1981 को रिलीज हुई फिल्म सिलसिला को हुए 40 साल पूरे। अमिताभ जया की लीड जोड़ी की थी ये आखिरी फिल्म। फिल्म सिलसिला से जुड़ी कुल 6 हस्तियां पहुंची संसद। लॉर्ड्स टेस्ट के दूसरे दिन का खेल समाप्त। टीम इंडिया की मैच पर पकड़ मजबूत। 3 विकेट के नुकसान पर इंग्लैंड ने बनाए 119 रन।